Hello everyone, welcome back to ssc mathon trigonometry के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रही है। SSC CHSL DEO LDC 2012 में पूछे गए थे। देखो, the distance between two vertical poles is 60 metre, the height of one of one of the poles is double the height of the other and the angle of elevation of the top of the poles from the middle point of the line segment joining their feet are complementary to each other. The height of the poles are. देखो सर, ये क्वेश्चन करने में जिनको डाउट होता है इसके बाद कभी डाउट नहीं होगा। कैसे नहीं होगा? देखो एक चीज़ करते हैं, यहाँ से हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं एक लाइन, वर्टिकल लाइन या फिर सॉरी हॉरिजॉन्टल लाइन। इसमें एक पोल है जिसका height, distance between two poles दिया हुआ है। अच्छा, जिसका हाइट एक का एच होगा तो दूसरे का टू एच दिया हुआ है, तो एक का एच है तो दूसरे का टू एच है। अब इन दोनों के बीच में 60 मीटर दिया हुआ है, बीच में कहीं तो एक पॉइंट है, एनी पॉइंट, बीच में कहीं पे एक पॉइंट है। अब सपोज ऐसे हो सकता है कि यहाँ से एक एंगल ऐसा आ रहा है जो कि देखो the angle of the elevation of the top of the poles from the middle point of the line segments, बस खत्म कर दिया। मिडिल पॉइंट दिया हुआ मतलब सर इसका अगर थीटा होगा, इसका अगर थीटा होगा तो ये 90 माइनस थीटा होगा क्योंकि कम्प्लीमेंट्री दिया हुआ है। जैसे ही कम्प्लीमेंट्री देखोगे सी पहला अल्फ़ाबेट है in alphabetical order of English, ठीक है। सप्लीमेंट्री क्या होता है? सप्लीमेंट्री सर 180 डिग्री होता है। ये डाउट आपका क्लियर कर दिया। अब देखो सर ये क्या हो गया सर, 90 माइनस थीटा, ठीक है। अब बताओ आपको क्या मांगा है सर, यहाँ पे अगर मिडिल पॉइंट में दिया हुआ है तो ये 30 है, ये 30 है, ठीक है। देन क्या दिया हुआ है, the height of the poles are. अब देखो ध्यान लगाते हैं, एच बटा thirty equals to tan theta, H बटा thirty equals to tan theta, ये 30 होगा, thirty equals to tan theta, या फिर बोल सकते हो tan theta equals to H बटा थर्टी। और यहाँ पे tan ninety minus theta, tan ninety minus theta that is equals to H by thirty, two H by thirty. तो बोल सकते हैं इन दोनों को गुना कर सकते हैं। हाँ sir, tan ninety minus theta क्या हो जाता है सर, कॉट थीटा हो जाता है। तो इन दोनों को गुना करते हैं, एच अपॉन थर्टी गुना two H upon thirty that is equals to tan theta into cot theta बराबर वन। क्लियर। तो यहाँ से क्या मिल जाएगा, H square equals to thirty into पंद्रह, तो पंद्रह पंद्रह था, अभी पंद्रह गुना पंद्रह गुना दो रह जाएगा। क्यों दो रह जा रहा है सर, देखो ध्यान लगाते हैं, यहाँ से तीस से पंद्रह गुना दो आएगा और यहाँ से कितना आ जाएगा सर, पंद्रह आ जाएगा। तो बताओ यहाँ से कितना हो जाएगा सर, एच के वैल्यू, एच बराबर फिफ्टीन रूट टू आ जा रहा है। ख़त्म कहानी, फिफ्टीन रूट टू। तो बताओ इसका वैल्यू कितना हो जाएगा सर, सर वैल्यू हो जाएगा, एक का हाइट हो जाएगा पंद्रह रूट टू, दूसरे का हाइट हो जाएगा तीस रूट टू, दूसरा टू एच है ना, हाँ सर टू एच है, तो टू एच बराबर तीस रूट, तो पंद्रह रूट टू कितना होता है sir, one point four one four.
तो 1.4 ले लेते हैं गुना पंद्रह, तो पंद्रह चौके साठ, कैरी फॉरवर्ड छः, पंद्रह एकम पंद्रह और छः कितना होता है सर, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन और छः कितना हो जाएगा सर, उन्नीस हो जाएगा। हाँ सर, तो दोनों का वैल्यू कैसे निकाले सर, थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं और इसका वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो सर ये रूट टू था, हमने थोड़ा सा दिमाग लगाने का बात किया था, लेकिन इस डेटा में थोड़ा सा गलती था, इसी कारण से हम पॉइंट देख के पॉइंट निकालने के जा रहे थे। Option number four is the correct answer. Sir ये Telegram channel हमने स्टार्ट कर दिया, जिसके अंदर आप ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन कर सकते हो मतलब सर, सर ये देखो Telegram channel का आपको लिंक मिल जाएगा, कहाँ पे नीचे लिंक मिल जाएगा जो कि ssc mathon के नाम से दिया हुआ है। अच्छा आप जाओ, जाके ज्वाइन करो और इसमें सारे के सारे पीडीएफ वगैरह वगैरह सब कुछ आपको मिल जाएगा। ओके सर, आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.